बारदर वेस्टेंडीज के बीच चल रही तीन मैचों की डीटुनडी सिरीज का तीसरा और आखरी मैच आज शाम साथ वजे से शुरू हो जाएगा आपको बता दें कि यह मैच चिन्ने के मेच इदंबरम स्टेडियम में खेला जाएगा वही इस सिरीज को लेकर वेस्टेंडीज के सीनियर क्रिकेटर दिनेश रामदीन ने बताया कि इस वज़ा से उनकी टीम को इस सिरीज में हार का सामने करना पड़ा रामदीन की माने तो उनके बल्लेबाच कुलदी प्यादव की गेंद को समझ नहीं सके और इसी वज़े से टीम को दोनों मैच गवाने पड़े आपको पता दें कि रामदीन ने कहा कि मौजूदा परिस्तितियों में टीम तैयार करना मुश्किल है अगर आप हमारे टीट्वेंटी खिलाडियों को देखे तो उनकी दुनिया भर में मांग है और इस मामले में हम परिशानी भी जेल रहे हैं हमारे सीनियर खिलाडी दोरे पर नहीं आए और यही वज़ा है कि हम इस सिरीज में शुन्य दो से पीछे हैं रामदीन ने कहा कि हमारे बल्लेबाज कुल्दी पियादव की गेंदो को नहीं समझ पाए और असल में बीच के ओवर में वो हमारे लिए एक बड़ी चुनोती र नहीं कर पाए नेक्स नाइस पोल्डेक से गॉरफ की रिपोर्ट